हेलो फ्रेंड्स, मैं मनी, जैसे कि आप मुझे जानते हो मेरे चैनल है swimming बाय मनी, दूसरा है TechnicalLovelyMani, जिसका लिंक ऊपर आई बटन नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की वीडियो है swimming के ऊपर, क्योंकि आज से swimming मतलब कि कल से एक तरीके से swimming pool चालू हो जाएगा। तो अभी ये pool भर रहा है, तो मैं कुछ बहुत ही ज़्यादा कमेंट आते हैं, तो आज मैं बेसिक से ही स्टार्ट करूँगा। इसमें मैं आपको टिप्स नहीं, कुछ तरीके बताने वाला हूँ कि जैसे मुझे कमेंट आते हैं कौन सी goggles आप यूज़ करते हो, कौन सी कैप यूज़ करते हो, तो इसमें बताने वाला हूँ कि जो मेन मेन प्रोडक्ट है जो यूज़ करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए swimming pool के लिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। I hope कि आपको अच्छा लगेगा और हैप्पी होली आपकी कैसी रही कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अब swimming की वीडियो आ गई है, मेन चैनल मेरा swimming का है, तो swimming की वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहेगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मुझे सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं कि आप चश्मा goggles कौन सा यूज़ करते हैं swimming के लिए। भाई ये goggles है, ये स्पीडो का नहीं है, पर इसके ऊपर स्पीडो की मार्केटिंग आती है, पर मुझे ये सबसे बेस्ट लगता है। ये बैक से कुछ ऐसा है, ठीक है, मतलब कि अंदर से, और फ्रंट से कुछ ऐसा है। इसका बेनिफिट क्या है, चाहे आप इसको ऐसे डालो चाहे ऐसे डालो, उल्टा नहीं, मतलब कि उल्टा पुल्टा नहीं होता है इसका। दूसरी बात ये रहती है कि इसके जो ग्लास है वो छोटे छोटे रहते हैं, जिसके कारण हमें swimming करने में दिक्कत नहीं होती। मुझे यही अच्छे लगते हैं। वैसे स्पीडो कंपनी अगर swimming के गैजेट में देखा जाए तो स्पीडो कंपनी ज़्यादा यूज़ होती है। जैसे कि ये कैप देख सकते हो स्पीडो की, ठीक है। बाकी कैप और गोगल से इतना फ़र्क नहीं पड़ता, कैप से खासकर इतना फ़र्क नहीं पड़ता जितना कि गोगल से पड़ता है। goggles आपके बढ़िया होने चाहिए, मुझे ये अच्छे लगते हैं, सबका अलग अलग होता है। पर ये जो है ये दो सौ ढाई सौ के बीच में राउंडली मिल जाते हैं, कई जगह साढ़े चार सौ पाँच सौ के भी मिल जाते हैं। पर एक चीज़ बता दूँ, आ, मुझे जो बिगनर है उनके लिए ये goggles बहुत सही है, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा लो। दूसरी बात की ये कि ये रबड़ बहुत सॉफ्ट रहती है, swimming में जाने के बाद भी ये सॉफ्ट ही रहती है, दिक्कत नहीं होती। क्योंकि कई जो goggles आते हैं वो साठ सत्तर या सौ एक सौ बीस वाले हैं ना, वो ना जो रबड़ होती है वो हार्ड हो जाती है, जिसके कारण हमें यहाँ दिक्कत होने लग जाती है। तो ये goggles रहते हैं सबसे बेस्ट, जो कि मैं यूज़ करता हूँ, ठीक है। ये डालने कैसे है, then like this, okay. ये चीज़ काफ़ी मतलब कि कंफर्टेबल है। अगर टाइट है तो आप इसको लूज़ कर सकते हो और ये इसमें हवा भर जाती है और तैरते समय कोई मुझे दिक्कत नहीं होती, क्योंकि ये सस्ते है और टिकाऊ है। अगर मैं प्रीमियम लेना चाहूँ तो स्पीडो ही कंपनी के ज़्यादा बेटर रहते हैं, बाकी और भी बथेरे ब्रांड है, पर मुझे स्पीडो ही अच्छी लगती है। कैप है, कैप कैसे डालनी है, कैप में भी जो आ, मैं एक चीज़ बता दूँ, जो प्रोफेशनल है उनको तो goggles के बारे में पता होगा, अपने हिसाब से जो शूट करता है सूट करता है। कईयों को ये goggles सूट नहीं करते, कईयों को दूसरे करते हैं, पर ये goggles मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट है, ठीक है। बाकी सबका अलग अलग रहता है। और कैप रहता है, कैप आप स्पीडो के लाया, अगर आप बिगनर है स्टार्टिंग करनी है swimming, फिर इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए कैप कौन सी ब्रांड की है, कौन सी आपने ब्रांड ही लेना है। अगर आप स्विमर हो अच्छे खासे तो फिर आपको पता ही होगा। वैसे स्पीडो कंपनी यहाँ यूज़ होती है। कैप को डालने के लिए आपने दोनों हाथ बीच में डाल लेना है। कई पानी के टेक्निक बताते हैं कि पानी डाल के वो वो सिस्टम नहीं है। कैप कैप को आप बीच में डालो, then हाथ हाथ आप बीच में डाल के इसको ऐसे डाल सकते हो। चाहे ये आपने अगर सीधी का मार्क दिखाना है, मार्क सीधा दिखाना तो आप सीधा दिखा सकते हो, दोनों साइड मार्क है गए। Then आपने सेंटर रखना है, ये देखो ये होगी कैप। अब कईयों को आदत होती है कान बीच में रखने की, ठीक है, ऐसे।
और कईयों को होती है आदत बाहर रखने की, ठीक है, ये ऐसे जैसे कि मैं रखता हूँ कान बाहर, ठीक है। अब ये कैप ओके है, ठीक है। अब goggles मैं ऊपर ऐसे डालता हूँ, पर ये goggles आप कैप के अंदर डाल सकते हो। कैप के अंदर अगर आपने प्रैक्टिस नॉन स्टॉप करनी है तो कैप के अंदर डालो, ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अगर आप कैप के ऐसे डालते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं। मैं ऐसे इसलिए डालता हूँ क्योंकि मैं बार बार goggles को ऐसे ऊपर करता हूँ। हाँ, swimming करने से पहले हम goggles में ऐसे जीभ मारते हैं, उसका बेनिफिट क्या होता है, इसमें फोग नहीं जमती। दूसरी बात कि जो पानी होता है ना, जो पानी वो नीचे स्लिप कर जाता है, ये रहता है। अगर आपने ये नहीं करना तो हल्का सा आप टिश्यू मतलब कि तेल का एक तुपका डाल के टिश्यू के साथ उसको फैला सकते हो अंदर बाहर, जिसके कारण आपका जो करते समय हमारी बॉडी हीट मारती है, हीट मारने की वजह से इसमें आ जाता है पसीना, तो हमें कुछ आगे दिखता नहीं अच्छे से। तो then ये हम चीज़ करते हैं इसमें, बल्कि ये आप साइंटिफिक्स कह सकते हो या कुछ कह सकते हो, कई थूक करके फिर उसको उंगली मारते थूक के ना, ये लॉजिक ही होता है, ये मतलब कि ये करते ही है। जो बड़े स्विमर है वो ऐसे करते हैं, डाइवर भी ऐसे करते हैं, ताकि जो goggles के आगे पसीना ना आए। कितने बड़े आप महंगे ले लो, कुछ दिन तक पसीना नहीं आएगा, उसके बाद आने लग जाता है पसीना, नहीं जिसको फोग कहते हैं, वो आने लग जाती है। तो सबसे बेस्ट रहता है आप गोगल साफ होते हैं, जीभ मारो एंड सही, ठीक है। इससे आपकी goggles के आगे वो नहीं आता, क्या कहते हैं, मॉइस्चर नहीं आता, मतलब कि जो धुंध सी होती है ना। तो ये स्टार्टिंग में आप ये कर सकते हो, नहीं तो अदरवाइज़ आपने ये नहीं करना तो आप भिगो सकते हो। भिगोने के बाद मतलब थोड़ा जल्दी आ जाता है, तो ना आपने दो राउंड मारे, आपकी बॉडी हीट हुई, आपने पसीना मारा, फिर साफ होगी, फिर राउंड मारने लगे, ये चीज़ रहता है। तो फ्रेंड्स कैप और goggles आपको पता लगे, कॉस्ट्यूम आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हो, कोई भी जो आपको कंफर्टेबल रहे। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। और हाँ, ये pool कहाँ पे है, ये भी बहुत कमेंट आते हैं। ये pool कुरुक्षेत्र हरियाणा इंडिया में है, सेक्टर 10 में, ठीक है। न्यू बस स्टैंड है, उसके साथ ही गली आती है, छू, उसके सामने ये शटर लगा हुआ है, यहाँ शटर लगा है। और इसकी साथ वाली दीवार पे बड़े बड़े अक्षरों में pool लिखा है, swimming pool लिखा है, pool लिखा है, ठीक है। तो वो है। तो आ, बस यही था आज के लिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। हाँ, अगर आपने swimming pool ज्वाइन करना है और आप बहुत ही ज़्यादा डरते हो, इसकी टिप्स सारी की सारी आएगी। वैसे मैंने इस वीडियो पे बना भी रखी है। दो साल हमने swimming नहीं की, मतलब कि पिछले 2019 में नहीं की, 19 में की थी, 20 में नहीं की, 20 पूरा साल ऐसे चला गया, मतलब कि एक साल swimming नहीं की, क्योंकि हमारे यहाँ तो अक्टूबर में बंद हो जाता है swimming pool, छः महीने ही चलता है। तो जिन्होंने swimming करनी है, वैसे लोकल वाले बतेरे हैं, जिन्होंने swimming करनी है वो एक तरीके से यहाँ आ सकते हैं, एक तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। मैं काफ़ी मतलब कि इसको मिस किया, swimming को मैंने बहुत मिस किया, कसम से बहुत मिस किया। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है। ये है swimming बाय mani चैनल, और आपको इस बार swimming tips मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। कोशिश ये रहेगी कि आपको रेगुलर swimming की वीडियो मिले। हाँ, बीच में कई वेले खुरापाती आइडिया आ गया कुछ क्रैकर्स के बारे में या बलून्स के बारे में test करने का, तो हम वो भी बीच में करते रहेंगे। तो बस और कोई I think बात है नहीं। एक जाते जाते टिप्स ही देता हूँ, जो बिगनर है, घर में बैठे हो, अगर आपने swimming स्टार्ट करनी है तो पहले इस चीज़ की प्रैक्टिस कर लो।
नाक से सांस अंदर खींचना है, मुंह से थ्रो करना है। ये शेड्यूल बना लो, एक रिदम बना लो। आपने क्या करना है, जैसे कि आपने जब पानी के अंदर आना है, आपने ब्रीथिंग स्टार्ट करने के लिए आपने सबसे पहले यही करना है। जैसे सपोज करो ये पानी का लेवल है, इससे नीचे पानी है, इससे ऊपर हम हैं, ठीक है। हमने बाहर से सांस लेना है, ऐसे नीचे जाना है, देन छोड़ थ्रो करना है, नाक से थ्रो करना है। जैसे नाक से थ्रो किया, थ्रो करते करते ऊपर आ जाना है, ठीक है। इससे क्या होगा, अगर आप थ्रो करके रोकने की कोशिश करोगे तो नाक के अंदर पानी चला जाएगा, ठीक है। तो क्या करना है, ये आप कर सकते हो घर में प्रैक्टिस, क्योंकि जब आप pool में आओगे तो ये प्रैक्टिस की हुई आपके बहुत काम आएगी कि पता है कि मुझे नाक से थ्रो करना है, माइंड को एक रिमेंबर हो जाए। एक चीज़ आप बार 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 करोगे तो माइंड को याद रहेगा ये चीज़ मुझे यहाँ पे ये करनी है, ये चीज़ करनी है, ठीक है। और अगर नाक में पानी चला जाए तो क्या करनी है, वो ब्रीथिंग, यही चीज़ ही ज़्यादा कंफर्टेबल रहती है। जब नाक नाक में पानी चला जाता है, और तरह होने लग जाता है ना, तो बंदा डर जाता है। तो आपने ये पानी नाक में चला गया, देन आपने यही चीज़ करनी है, ब्रीथिंग, जो कि बबलिंग जिसको कहते हैं। जब तैरते समय को होता कि हमें थोड़ा नाक में पानी चला जाए, हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें, बाहर आके खड़े हो जाते हैं, फिर थोड़ा ऐसे ऐसे करते रहते हैं। तो बेटर ये है कि नाक में पानी चले जाए, अब दो सेकंड बाहर आओ, पानी नॉर्मल हो जाता है, आप ब्रीथिंग करोगे और कंफर्टेबल हो जाओगे, ठीक है। तो ये थी कुछ swimming की टिप्स, आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी। कैप और goggles पे बहुत आते हैं, कॉस्ट्यूम भी आप ले सकते हो, जो सा मर्जी कॉस्ट्यूम अपने हिसाब से ले सकते हो, वो मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि सबका अलग अलग कॉस्ट्यूम रहता है। कईयों को लॉन्ग कॉस्ट्यूम पसंद है, कईयों को शॉर्ट कॉस्ट्यूम पसंद है, ठीक है ना। कोई नींज तक कॉस्ट्यूम डालते हैं, जैसे कोई michael phelps डालता ना, तो वैसे ही अलग अलग कॉस्ट्यूम रहते हैं। तो बस आज के लिए इतने काफ़ी है। हाँ, आपने कितना swimming को मिस किया कमेंट करके ज़रूर बताना, और मेरी वीडियो आप कहाँ से देख रहे हो ये भी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो बस एक बार आपको मैं pool दिखा देता हूँ, अभी भर रहा है ये, तो उसके बाद हम वीडियो का एंड करते हैं। तो फ्रेंड्स ये है swimming pool जो है साढ़े आठ फीट कर सकते हो, उस खड्डे में जाओगे तो फीट हो जाता है, दो फीट का ये गड्ढा है, ठीक है। मतलब कि इतना भर चुका है, ठीक है। swimming में अगर आप बिगनर हो तो आप कभी भी आप, आपके पास अगर एक ही फ़ोन है, मतलब कि swimming pool है, तो कभी भी नोट कर लेना, किसी से पूछ लेना कि कम वाला एरिया कैसे कौन सा है, क्योंकि हमेशा pool ऐसे होते हैं, ठीक है। ये pool ऐसे सेंटर में मिल रहा है, पर कई pool सीधे नीचे होते हैं, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। जब भी आप अगर आप बिगिनर हो तो आपको वैसे तो पता ही होगा, पर फिर भी आप किसी से पूछ लेना कि कम पानी वाला एरिया कौन सा है। अगर आपको swimming आती है, फिर भी अगर आप साल दो साल बाद जा रहे हो, कभी भी डायरेक्ट बड़े पानी में नहीं जाना, क्योंकि क्या होता है कि बंदा थोड़ा नर्वस हो जाता है, पानी एक साथ पानी में जाता है ना जब, तो नर्वस हो जाता है। वैसे मैं में लिए ब्रीथिंग के लिए, जिसको ब्रीथिंग कहते हैं, उसके लिए मतलब कि चीज़ बताता हूँ, वो सबसे मेरी यही रहती है कि से बीच में जाओ फिर वापस आओ, उसके बाद swimming स्टार्ट करो, जो कि सबसे ठीक है ना। उसके बाद अगर हम बात करते हैं, यहाँ से पानी आता है, वहाँ से फ़िल्टर होता है, पानी हमेशा साफ़ होता है, इतना रहता नहीं है। क्रो इसमें रहती है क्लोरीन रहती है जो कि रात को डलती है, जो पानी को फिल्टर एकदम कर देती है। क्लोरीन कहती है, मैं भूल गया नाम, शायद क्लोरीन, क्लोरीन नहीं, इसका नाम कुछ और ही होता है। दूसरी साइड, अब आगे हम दूसरी साइड, ये वाला pool है छोटा, जो बिगनर्स के लिए रहता है, छोटे बच्चों के लिए रहता है। इसकी हाइट यहाँ पे ढाई फीट है, ढाई फीट से लेके ये छः फीट तक जाता है, ठीक है। डायरेक्ट ऐसे ही है। तो जो मैं बिगनर टिप्स देता हूँ swimming की, यहाँ पे देता हूँ, क्या रहता है कि यहाँ पे एकदम तो एकदम क्लीन दिख जाता है। बड़े पानी में थोड़ा दिक्कत हो जाती है क्योंकि टाइलें थोड़ी हिलती रहती हैं। इसमें बड़ी टाइल है, उसमें छोटी टाइल है। जब हम करते हैं वैसे नहीं कोई पड़ता, शूट में दिक्कत होती है। तो ये आप देख सकते हो, ये है छोटा pool, ठीक है। ये सारा आप चेक कर सकते हो, ये भर जाएगा पूरा। और बहुत जल्दी आपको मैं पानी के अंदर भी जाके ट्रेनिंग देनी स्टार्ट कर दूंगा, जो कि आप ऑनलाइन बैठे कहीं पे भी क्लास मेरी ले सकते हो, ठीक है। मेरी क्लास लेने का कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं, आपने पे करना है या कुछ करना है, तो आप बिल्कुल फ्री में क्लास ले सकते हो। तो चलो अब वीडियो को एंड करते हैं। ये pool भी भर रहा है, मैं काफ़ी खुश हूँ, मेरे मतलब कि खुशी का ठिकाना नहीं है कोई भी <laughs> क्या बताऊँ मैं आपको। अगर आपने ये pool में आना है तो मैं pool लोकेशन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, नहीं तो आप कुरुक्षेत्र हरियाणा swimming pool सर्च मारोगे तो भी ये आएगा, द्रोणाचार्य स्टेडियम वाला यही आएगा। इसकी कोई पिक भी आएगी आपको काफ़ी। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और बाइक को सपोर्ट करना। टिप्स आपको बहुत सारी मिलने वाली है। वैसे मैंने काफ़ी टिप्स के ऊपर वीडियो बनाई भी है, बहुत लंबी लंबी बनाई है। अब मैं बनाऊंगा शॉर्ट्स, तो शॉर्ट्स मतलब वो वाले शॉर्ट्स नहीं, छोटी वीडियो बनाऊंगा। कोशिश करूंगा कि आपको एक वीडियो में सिर्फ एक ही टिप्स बताऊं, जिसके कारण जो आपको मेन टिप्स चाहिए वो आप देख सको। बाकी मेरी प्लेलिस्ट हमेशा हर एक, हर एक साल अलग अलग रहती है, तो देन आप प्लेलिस्ट में मेरे सारे पार्ट देख सकते हो। बस आज के लिए इतना काफ़ी है। Bye friends, thank you for the video. Video अच्छी लगी तो लाइक कर देना, कोई टिप्स अच्छी लगी तो लाइक कर देना। आप कहाँ से ये कमेंट करके जरूर बताना। बाय।